Hello students, Tayari online में आप सबका स्वागत है। आज हम CTET previous paper December 2019 paper first में मैथ सेक्शन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारा है, तीन ब्रांड ए, बी तथा सी के पेन क्रमशः 10, 12 और 24 के पैकेटों में उपलब्ध हैं। यदि एक दुकानदार को तीनों प्रकार के पेन समान संख्या में खरीदने हैं तो उसके द्वारा खरीदे जाने वाले पैकेटों की न्यूनतम संख्या क्या होगी, ये हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, 10, 12 और 24 का एलसीएम ले लेंगे। तो चलिए सबसे पहले एलसीएम ले लेते हैं, 10, 12 और 24 का। दो से कीजिए, दो पंचे दस, दो छक बारह और ये हो जाएगा बारह दूनी चौबीस। फिर ये दो से लग रहा है, ये हो गया हमारा पाँच, दो तिहाई छः और दो छक बारह। अब ये तीन से लग जाएगा, ये पाँच आ गया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, क्या क्या बच गया, अब आ गया दो गुने दो गुने तीन गुने पाँच गुने दो, ठीक है। तो ये क्या हो गया, दो दूनी चार, चार तिहाई बारह और बारह दहाई कितना हो जाएगा, बारह दहाई एक सौ बीस। हमारा एलसीएम क्या आ गया, एलसीएम आ गया एक सौ बीस। अब कह रहा है ए में कितने पैकेट हैं पेन के, दस पैकेट हैं। बी के पास कितने पैकेट हैं पेन के, तो बारह पैकेट हैं। और सी के पास कितने पैकेट हैं पेन के, तो चौबीस पैकेट हैं। आगे कह रहा है कि एक दुकानदार को तीनों प्रकार के पेन समान संख्या में खरीदने हैं। तीनों प्रकार के पेन जो हैं उसे कितने संख्या में खरीदने हैं, तो समान यानी कि सभी में बराबर संख्याएं होनी चाहिए। तो उसके द्वारा जो है वो कितने और पैकेट खरीदे जाएंगे जो कि समान हो जाए। तो हमारा एलसीएम क्या आ गया, हमारा एलसीएम आ गया एक सौ बीस। अब दस को किस नंबर से गुणा करेंगे कि एक सौ बीस हो जाएगा, बारह से, यानी ए जो है वो बारह पैकेट खरीदेगा, ठीक है। बी के पास बारह पैकेट थे और अब हमें कितना करना है, एक सौ बीस, तो बारह को किस संख्या से गुना करेंगे, दस से, दस पैकेट। सी के पास चौबीस थे और पाँच पैकेट इसको और चाहिए, तो ये हो जाएगा कितना, एक सौ बीस। अब देखिए तीनों में पेनों की संख्या समान हो गई, एक सौ बीस, एक सौ बीस। तो ए को कितना पेन का पैकेट खरीदना पड़ा, बारह, बी को दस और सी को पाँच। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए को बारह पैकेट खरीदने हैं, बी को दस पैकेट और सी को पाँच पैकेट, तभी पेनों की संख्या क्या हो जाएगी, सभी में समान हो जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
अगला प्रश्न है, एक वर्ग की भुजा चार सेंटीमीटर है, इसे काटकर चार बराबर वर्गों में विभाजित किया गया, तो प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, यह हमें ज्ञात करना है। प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल, तो पहले यहाँ देखिए एक वर्ग है, ये हो गया हमारा एक वर्ग, ठीक है। इस वर्ग की एक भुजा चार सेंटीमीटर है, तो बाकी सारी भुजाएं भी चार सेंटीमीटर होगा, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? वर्ग का क्षेत्रफल होता है साइड स्क्वायर। क्या होता है? साइड स्क्वायर। आप इसको भुजा स्क्वायर भी कह सकते हैं। तो साइड कितना दिया है? फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर सिक्सटीन सेंटीमीटर, ठीक है। सिक्सटीन सेंटीमीटर आ गया क्या? सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया हमारे इस वर्ग का एरिया। हमने एरिया फाइंड कर लिया। उसके बाद कह रहा है कि इसको चार बराबर भागों में क्या किया गया? विभाजित किया गया, तो चार बराबर भागों में डिवाइड कर दो। पहली बात, इसका पूरा क्षेत्रफल कितना था? सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। हमने इसको क्या किया? चार भागों में डिवाइड डिवाइड कर दिया, तो चार भागों में डिवाइड कर देते हैं, तो फोर से सिक्सटीन कितने टाइम्स में जाएगा? फोर टाइम्स में। तो एक एरिया, एक छोटे से वर्ग का एरिया कितना आ गया? चार सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या आ गया? चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न हमारा है, वह संख्या जो एक से दस तक सभी संख्याओं से विभाज्य होगी निम्न में से कौन सा है? यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, हमें बताना है कि इन चारों ऑप्शन में वो संख्या कौन सी है जो एक से लेकर के दस तक में सभी संख्याओं से विभाजित हो। तो तीन से विभाजित करने का क्या रूल है? तो तीन से वो सभी संख्याएं विभाजित हो जाएंगी जिसका सम जो है वह क्या होगा? तीन से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए पहला ऑप्शन जो हमारा एक है उसमें कह रहा है पहला ऑप्शन हमारा दस है, अगर हम इसको सम करेंगे वन प्लस जीरो तो क्या हो जाएगा? वन, यानी हमारा पहला ऑप्शन जो है वो हमारा आंसर फाइंड नहीं कर रहा है। दूसरा ऑप्शन में है हंड्रेड, ये हो गया one plus zero plus zero, कितना हो जाएगा? वन में जीरो प्लस करेंगे वन, वन में जीरो प्लस करेंगे वन, यानी ऑप्शन नंबर दो भी हमारा नहीं होगा। ऑप्शन नंबर तीन देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर तीन में है छः सौ चार, जोड़ देते हैं इसको छः प्लस जीरो प्लस चार कितना हो जाएगा? छः में जीरो को जोड़ेंगे छः हो जाएगा और चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा दस। दस भी जो है वह थ्री से डिवाइड नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड भी हमारा करेक्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर देखिए, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा है टू फाइव टू जीरो। अब हम दो प्लस पाँच प्लस दो प्लस शून्य करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ देखिए पाँच दो सात, सात दो नौ और नौ में जीरो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा नौ। नौ क्या है, तीन से पूरा पूरा डिवाइड है और पच्चीस सौ बीस जो है वह सभी संख्याओं से विभाजित है। आप चाहे तो इसे विभाजित करके देख सकते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर है। कैसे फाइंड किया हमने, तो हमने देखा कि तीन से कौन-कौन सी संख्या डिवाइड हो सकती है, तो टेन नहीं हो सकती, हंड्रेड नहीं हो सकता, सिक्स हंड्रेड फोर भी नहीं हो सकता, क्योंकि इसका जो सम है वह थ्री से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है। तो थ्री से पूरा पूरा कौन सा डिवाइड हो रहा था, तो ऑप्शन नंबर चार में जो दिया गया है ऑप्शन वह थ्री से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा था। It means यही एक संख्या है जो वन से लेकर के टेन तक के बीच में सभी संख्याओं से डिवाइड होगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ हमारे वीडियो को शेयर करें। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, आयशा के पास केवल पाँच रुपये और दस रुपये के सिक्के हैं। यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या कितनी है, पच्चीस है, और रुपए कितने हैं, एक सौ साठ रुपये का धन है, तो उसके पास पाँच रुपये और दस रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। तो इसका आंसर हम ऑप्शन से ही फाइंड कर लेंगे। यहाँ कह रहे हैं पाँच रुपये और दस रुपये के सिक्के और कुल सिक्के उसके पास कितने हो गए, पच्चीस। तो पहला ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन में कह रहा है अट्ठारह और सात, यानी कि पाँच रुपये के सिक्के जो हैं वह अट्ठारह हैं, तो गुना कर देते हैं, और दस रुपये के सिक्के कितने हैं, सात हैं, इसको भी गुना कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा, अठारह पंचे नब्बे और सात दाहें सत्तर। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना आ रहा है, ये हो गया जीरो में जीरो को ऐड करेंगे जीरो, नौ में सात को करेंगे नौ सात सोलह, एक सौ साठ रुपया, यानी कि पहला ऑप्शन ही हमारा करेक्ट आंसर फाइंड कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हमने कैसे बनाया आपने देखा, ये बहुत ही आसान सा ट्रिक था जिससे आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑप्शन से ही आंसर फाइंड कर सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, मान ज्ञात कीजिए। मान ज्ञात करना है कि किसका, सत्रह दशमलव पाँच गुने तीन माइनस इक्कीस भागा सात माइनस तीन गुने बारह दशमलव पाँच। तो यहाँ पे किसका यूज़ किया गया है, तो यहाँ पे यूज़ किया गया है बॉडमास फॉर्मूले का। ठीक है, अगर आप बॉडमास फॉर्मूले के बारे में जानते हैं तो आप हमें इसका फुल फॉर्म कमेंट में लिख करके भेजें। तो सबसे पहले यहाँ हम क्या करेंगे, सात से इक्कीस में डिवाइड कर देंगे, तो ये जो संख्याएं हैं वो लिख देंगे पहले हम, सत्रह दशमलव पाँच गुने तीन। अब हमने सात से इक्कीस को डिवाइड किया, कितने मरतबे लगेगा, तो तीन मरतबे लगेगा, माइनस तीन गुने बारह दशमलव पाँच।
अब इसमें से तीन कॉमन ले लीजिए। अगर हम तीन कॉमन ले लेते हैं तो क्या बच जाएगा हमारे पास, ये बच गया हमारा सत्रह दशमलव पाँच घटे एक घटे बारह दशमलव पाँच, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट का काम करेंगे। तो सत्रह दशमलव पाँच में से एक को घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह दशमलव पाँच। सोलह दशमलव पाँच में से बारह दशमलव पाँच को घटाएंगे कितना आ जाएगा, तो सोलह में से बारह को घटा दीजिए आएगा चार। अब इस चार से तीन को गुना कर दीजिए, कितना आ गया, चार तिया बारह। कितना आसान था हमारा आंसर, क्या हो गया, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर हो गया बारह। अगर आप मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो आप हमारे website W W W dot Tayari online dot com पे मॉक टेस्ट दे सकते हैं। सीटेट के सारे प्रीवियस पेपर के मॉक टेस्ट आपको W W W dot Tayari online dot com पे मिल जाएगा। साथ ही अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप वहाँ से हमारे वेबसाइट पे जाके वहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, एक बाग के वृक्षों में नीम के वृक्षों की संख्या एक छठवां भाग है। आधे वृक्ष अशोक के हैं और शेष यूकेलिप्टस के हैं। यदि नीम के वृक्षों की संख्या पाँच है तो बाग में यूकेलिप्टस के वृक्षों की संख्या कितनी होगी? तो सबसे पहले यहाँ ध्यान दीजिए कि कह रहा है नीम का वृक्ष कितना है बाग में, तो नीम का जो वृक्ष है वह है एक बट एक बट्टे छः, यानी कि छठवां भाग है। अब नीम के वृक्षों की संख्या भी दी हुई है, कह रहा है नीम के वृक्षों की कुल संख्या जो है वह बाग में पाँच है। कितना है? पाँच है। तो कुल वृक्ष यहाँ पे निकल जाएगा कि बाग में कुल वृक्षों की संख्या कितनी है, तो कुल वृक्षों की संख्या कितनी हो जाएगी, पाँच गुने छः, यानी कुल वृक्ष जो है वह बाग में तीस है। कुल वृक्षों की संख्या कितनी निकल गई, तीस। और नीम के वृक्षों की संख्या कितनी है, पाँच। अब आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि आधे वृक्ष जो हैं वो किसके हैं, अशोक के हैं। तो अब हम अशोक के वृक्ष की संख्या भी निकाल लेते हैं। अशोक की वृक्ष जो है वो आधी है, तो तीस का आधा क्या हो जाएगा, पंद्रह, यानी पंद्रह वृक्ष किसके हैं, अशोक के हैं। अब हमें फाइंड क्या करना है, तो यूकेलिप्टस के वृक्षों की संख्या फाइंड करनी है। किसके, तो यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस के बारे में पूछ रहे हैं कि इसके कितने वृक्ष हैं। तो यहाँ देखिए कुल वृक्षों की संख्या कितनी थी, तीस, उसमें से पाँच जो है वह किसके वृक्ष हैं, नीम के, और पंद्रह किसके वृक्ष हैं, पंद्रह जो हैं वह अशोक के हैं। तो यूकेलिप्टस के कितने हो जाएंगे, पंद्रह में पाँच को जोड़िए बीस, और तीस में से बीस को घटा दीजिए कितना हो जाएगा, दस, यानी यूकेलिप्टस के वृक्ष कितने हैं बाग में, दस। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, एक रेलगाड़ी दिल्ली से उनतीस अगस्त 2019 को सोलह बज के तीस बजे प्रस्थान करती है और अपने गंतव्य स्थान पर इकतीस अगस्त को आठ बजकर पैंतालीस बजे पर पहुंचती है। तो इस यात्रा का कुल समय, ध्यान दीजिए, जो रेलगाड़ी है वह दिल्ली से कब खुल रही है? उनतीस अगस्त को, और पहुंचती कब है? इकतीस अगस्त को। तो बीच में एक और दिन है तीस अगस्त का। तो ये खुली कब? शाम के सोलह बज के तीस मिनट पर। तो सोलह बज के तीस मिनट उनतीस तारीख का और सोलह बज के तीस मिनट तीस तारीख का, इसके बीच में कितने घंटे हो जाएंगे? चौबीस घंटे हो गए हमारे, ठीक है, यानी इसके बीच हो गया चौबीस घंटा। उसके बाद कह रहा है कि ये इकतीस तारीख को कब पहुंच जाता है? आठ बजकर के पैंतालीस, सुबह के आठ बजकर पैंतालीस मिनट पे। अब क्या करेंगे, तीस तारीख को ध्यान रखना है, तीस तारीख यानी कि तीस तारीख के रात चौबीस, चौबीस बजे में से क्या करेंगे, सोलह बजकर के तीस मिनट के बीच डिफरेंस फाइंड कर लेंगे कि कितना अंतर है। तो कर लेते हैं, ये कितना हो गया, ये हो गया हमारा माइनस तीस मिनट, और ये कितना हो गया, ये हो गया हमारा चौदह में से छः जाएगा तो कितना बच जाएगा, आठ, यानी आठ घंटे माइनस तीस मिनट। अब यहाँ देखिए ये तीस मिनट जो है वो माइनस में है, इसको प्लस में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, एक यानी कि सिक्सटी मिनट से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, सात घंटे तीस मिनट। कितने घंटे का डिफरेंस है, शाम के सोलह बज के तीस मिनट से रात के चौबीस बजे तक में कितना डिफरेंस है, साढ़े सात घंटे का डिफरेंस है। और पहुंचता कब है, तो आठ बजकर के पैंतालीस मिनट। अब पूछ रहा है कि यात्रा में कुल समय कितना लगा, तो यहाँ देखिए उनतीस तारीख से तीस तारीख के बीच में इसको लगा चौबीस घंटे, ठीक है, ये हो गया हमारा। उसके बाद तीस तारीख को शाम से लेकर के रात के चौबीस बजे तक में कितने घंटे का डिफरेंस निकला था, सात बजकर के तीस मिनट का। पहुंचता कब है इकतीस तारीख को, आठ बज के पैंतालीस मिनट, तो ये हो गया हमारा आठ बजकर के पैंतालीस मिनट। जोड़ दीजिए सबको, तो कितना हो गया, ये हो गया हमारा पाँच, ये हो गया हमारा सात, और ये हो गया आठ सात पंद्रह, पंद्रह में चार को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह चार उन्नीस, और ये हो गया हमारा तीन, यानी उनचालीस घंटे पचहत्तर मिनट। अब ये पचहत्तर मिनट है तो ये साठ मिनट इसको दे देगा तो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा, तो ये हो जाएगा हमारा चालीस घंटे पंद्रह मिनट। क्या हो जाएगा, चालीस घंटे पंद्रह मिनट। तो हमारा आंसर कितना फाइंड हो गया, आंसर फाइंड हो गया ऑप्शन नंबर चार, इसका करेक्ट आंसर है चालीस घंटे पंद्रह मिनट। देखा आप लोगों ने, बहुत ही आसान था। इस तरीके से सवाल सॉल्व करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। सवाल ऐसे ही पूछे जाते हैं।
अगर आप इसी तरीके से प्रैक्टिस करते रहेंगे तो क्या होगा, जो आपका मैथ सेक्शन है उसमें पंद्रह नंबर के जो Mathematics के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह पंद्रह के पंद्रह नंबर आप क्या कर सकते हो, अचीव कर सकते हो। यह पंद्रह नंबर जो है वह कहीं नहीं गया है आपका। अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो इस पंद्रह नंबर को आप अचीव कर सकते हो और ये आपके लिए क्या हो सकता है, पॉजिटिव पॉइंट हो सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको हमारे साथ प्रैक्टिस करनी है। आप चाहो तो क्वेश्चन को अपने नोटबुक में नोट कर सकते हो, उसके बाद घर में आराम से बैठ करके इसका प्रैक्टिस कर सकते हो। हमेशा अपने लिए कुछ वक्त निकालो और उस वक्त में आप प्रैक्टिस किया करो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसमें लंबाइयों को घटते क्रम में व्यवस्थित किया गया है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि यूनिट से जो है वह पहली बार ही प्रश्न पूछा है सीटेट में। यूनिट से रिलेटेड प्रश्न जो है वह पहली बार आया है। हो सकता है कि जो अब होने वाला है हमारा सीटेट का पेपर, क्योंकि अभी जो जुलाई में होने वाला था वो तो कैंसिल हो गया। आप सब जानते होंगे कि जुलाई का पेपर क्या हो गया, सीटेट का कैंसिल हो गया है। तो यह पेपर कभी ना कभी तो होगा, हो सकता है सितंबर में हो, हो सकता है दिसंबर में हो, कभी भी हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, प्रिपरेशन करनी होगी। और यहाँ देखिए कि 2019 में यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो हो सकता है कि हमारा जो पेपर, अ, सीटेट का आने वाला है उसमें भी यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए। तो हमें क्या करना है, यूनिट बेस्ड क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, घटते क्रम में हमें क्या करना है, इसे व्यवस्थित करना है। घटते क्रम यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर। डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या होता है, तो सबसे पहले क्या होता है, बड़ा संख्या होता है, उसके बाद छोटा, उसके बाद छोटा, उसके बाद छोटा। ये क्या होता है, डिसेंडिंग ऑर्डर। चलिए मैं यहाँ पे आपको उदाहरण देकर के समझाती हूँ कि घटते क्रम क्या होता है। तो मान लीजिए यहाँ पे मैंने कुछ संख्याएं लिखी हैं। संख्या है हमारा बीस, छब्बीस, दस, ये तीन संख्या ही अगर मैं देती हूँ तो आप इसको घटते क्रम में कैसे सजाएंगे। तो घटते क्रम में क्या होता है, जो सबसे बड़ा संख्या है वो पहले आएगा। तो बीस, छब्बीस और दस में सबसे बड़ा क्या है, छब्बीस है, छब्बीस पहले लिखा जाएगा, उसके बाद आएगा बीस, उसके बाद लास्ट में आएगा दस। तो ये जो क्रम हमारा चल रहा है इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं घटते क्रम। क्या कहते हैं, घटते क्रम, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर। ओके, अगर यही कहता है असेंडिंग ऑर्डर में करने के लिए तो क्या होगा, सबसे छोटा पहले होता, उसके बाद उससे बड़ा और सबसे बड़ा लास्ट में होता। वो क्या कहलाता है, बढ़ते क्रम कहलाता है, यानी असेंडिंग ऑर्डर। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। तो पहला देखिए कह रहा है 85 मिलीमीटर, ठीक है, 85 मिलीमीटर है और 800 सेंटीमीटर 8 मिलीमीटर और 80 डीएम 8 सेंटीमीटर और 8 एम एम 8 मीटर। अब यहाँ पे सबसे बड़ा यूनिट कौन सा है, तो यहाँ देखिए ये हो गया हमारा 85 मिलीमीटर। यहाँ हो गया 8 centimetre. 1 centimetre is equal to क्या होता है, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू क्या होगा, 10 मिलीमीटर। क्या हो जाएगा, 10 मिलीमीटर। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ 800 सेंटीमीटर है, इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, इसको करना है हमें मिलीमीटर में कन्वर्ट। तो 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको क्या करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ कर देते हैं 800 मल्टीप्लाई बाय 10, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 8000 मिलीमीटर। और इसमें हमें प्लस कितना करना है, इसमें हमें प्लस करना है 8 मिलीमीटर, प्लस कर दीजिए 8 मिलीमीटर। तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम 8008 मिलीमीटर। ठीक है, ये हो गया 8008 मिलीमीटर। आगे देखते हैं क्या है, आगे हमारा है 80 डीएम। अब डीएम के बारे में जान लेते हैं। तो 1 डीएम इज इक्वल टू क्या होता है, 1 डीएम इज इक्वल टू क्या होता है, 100 मिलीमीटर। क्या होता है, 100 मिलीमीटर। ठीक है, अब यहाँ 80 डीएम है तो क्या हो जाएगा, 80 मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, 100 से। यहाँ कर देते हैं 80 मल्टीप्लाई बाय 100 और उसमें हमें क्या करना है, प्लस करना है 8 सेंटीमीटर। हमने देखा 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू क्या है, 10 मिलीमीटर। तो 8 सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, क्या करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, 8 मल्टीप्लाई 10, तो ये कितना आ गया, ये हो गया हमारा 8000। यहाँ लिख देते हैं 8000 प्लस 80, क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारा 8080 मिलीमीटर। और उसके बाद क्या है, उसके बाद है हमारे पास 8 metre. 8 metre is equal to 8000 millimetre. अब हमें देखना है कौन सा डिसेंडिंग ऑर्डर में है। तो यहाँ देखिए फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा वह कह रहा है 85 millimetre, second option 80 D M plus 8 centimetre. 80 D M plus 8 centimetre क्या हो गया था, 8080 मिलीमीटर, और यहाँ 85 मिलीमीटर है, यानी सेकेंड ऑप्शन क्या है, इनकरेक्ट। थर्ड ऑप्शन में कह रहा है 8 मिलीमीटर, तो 8 मिलीमीटर इज इक्वल टू क्या हो गया था, 8000 मिलीमीटर। तो 8000 मिलीमीटर तो कम है, यानी सेकेंड थर्ड ऑप्शन भी, यानी थर्ड ऑप्शन भी हमारा इनकरेक्ट है। फोर्थ ऑप्शन देखिए, फोर्थ ऑप्शन में क्या कह रहे हैं, 85 मिलीमीटर। फर्स्ट ऑप्शन में भी 85 मिलीमीटर है और फोर्थ ऑप्शन में भी 85 मिलीमीटर है। इसमें सेकेंड में कह रहा है 80 D M plus 8 centimetre. 80 D M, it means 8 Thousand eighty D M plus eight centimetre को क्या कह सकते हैं हम, इसको कह सकते हैं एट थाउजेंड एट्टी मिलीमीटर। ओके, उसके बाद है एट हंड्रेड सेंटीमीटर और eight millimetre. Eight hundred centimetre it means ten से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा एट थाउजेंड एट मिलीलीटर और ये हो जाएगा हमारा एट थाउजेंड मिलीमीटर। तो यहाँ देखिए ये हो गया हमारा एट थाउजेंड एटी और ये हो गया था हमारा एट थाउजेंड एट। तो कौन सा ग्रेटर है, ऑप्शन नंबर चार वाला जो है वह हमारा करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये हो जाएगा हमारा eight hundred eight thousand eight millimetre और ये हो गया हमारा एट थाउजेंड एट्टी मिलीमीटर। तो eight thousand eighty millimetre is the greater than eight thousand eight millimetre. So our correct answer is option number four. अगर आपको यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चन में प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, मैं कोशिश करूंगी कि इसी टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको कराई जाए। आप हमें कमेंट करके बताइए अगर आपको समझने में प्रॉब्लम होती है तो। अगला क्वेश्चन है, एक 180 सेंटीमीटर लंबी तार को एक आयत का रूप दिया गया, यदि आयत की चौड़ाई 30 सेंटीमीटर है तो इसकी लंबाई क्या होगी, यह हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ देखिए आयत के बारे में जानते हैं कि उसकी क्या होती है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है। तो चौड़ाई दी हुई है कितना, 30 सेंटीमीटर, ये भी कितना हो गया 30 सेंटीमीटर। और परिमाप क्या होता है, तो सभी भुजाओं का योग जो है वह परिमाप होता है। परिमाप यहाँ पे दिया ही हुआ है कितना, 180 सेंटीमीटर, क्योंकि कह रहा है कि तार जो है वह एक सौ सेंटी, एक सौ अस्सी सेंटीमीटर लंबी है और उससे आयत बनाया गया है, तो परिमाप कितना हो गया 180 सेंटीमीटर। चौड़ाई दी हुई है तो परिमाप निकालने का रूल क्या है, दो गुने लंबाई जोड़ चौड़ाई, ठीक है। अब दो इधर गुना में है तो इक्वल के इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो लंबाई हो गया, लंबाई हमें ज्ञात नहीं है और चौड़ाई हो गई हमारे पास 30। अब दो से इसको डिवाइड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, दो नम अठारह, ये कितना आ गया नब्बे। अब लेंथ निकल जाएगा, लेंथ बराबर क्या हो जाएगा, नब्बे घटे तीस, नब्बे में से तीस घटा दीजिए साठ, लंबाई कितनी आ गई साठ सेंटीमीटर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है सुपर बाजार में सब्जियों की मूल्य सूची निम्न है। अब यहाँ पे सब्जियों का मूल्य सूची दिया हुआ है। क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, अब संजय ने आधा केजी टमाटर खरीदा। अब यहाँ देखिए एक केजी टमाटर का मूल्य कितना है? चालीस रुपये। तो आधा केजी का कितना हो जाएगा? बीस रुपये। ठीक है, यहीं पे हमने फाइंड कर लिया। उसके बाद एक केजी आलू। अब यहाँ देखिए दो किलो आलू का दाम कितना है? पच्चीस रुपया। तो एक केजी आलू का दाम कितना हो जाएगा? यहीं पे लिख लीजिए कितना हो जाएगा एक केजी आलू का दाम, तो दो से इसको डिवाइड कर दीजिए, कितना हो गया? ये हो गया हमारा दो एकम दो, दो दूनी चार, दो पंचे दस, बारह रुपया पचास पैसा एक किलो आलू का दाम। उसके बाद कह रहा है आधा केजी गाजर। अब देखिए 250 ग्राम गाजर का दाम है कितना? बीस रुपये। तो आधा किलो में कितना होता है? आधा किलो में 500 ग्राम होता है। कितना होता है? 500 ग्राम। तो यहाँ 250 और 250 का दो होगा, तो यहाँ 250 का बीस रुपये है, तो 500 ग्राम का कितना होगा? दो से गुना कर दीजिए, कितना हो गया? बीस दूनी चालीस। यानी अब हमें किसका निकल गया? गाजर का भी निकल गया। गाजर का कितना निकला? चालीस रुपये। आगे कह रहा है 250 ग्राम मिर्ची भी लेता है वो। अब मिर्ची का देखते हैं, 100 ग्राम कितने में दे रहा है? दस रुपये में। तो 250 ग्राम कितने में देगा? तो 100 ग्राम दे रहा है दस रुपये में, तो 250 ग्राम का निकालना है, यानी इसमें 150 ग्राम और जुड़ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? 250 ग्राम। अगर 100 ग्राम का है सौ दस रुपये, तो सौ एक और 100 ग्राम का कितना हो जाएगा? दस रुपये, और 50 ग्राम का कितना हो जाएगा? पाँच रुपये। जोड़ दीजिए, दस दस बीस पाँच पच्चीस, यानी 250 ग्राम मिर्ची का दाम कितना हो गया? पच्चीस रुपया। वहीं कह रहा है कि छः नींबू खरीदे। अब चार नींबू दस रुपये में दे रहा है, तो छः नींबू कितना में देगा? तो यहीं पे कर दीजिए, छः से इसको गुना कर दीजिए और चार से भाग कर दीजिए, कितना आ जाएगा? ये हो गया हमारा ये तीन पचे पंद्रह, कितने रुपए हो गए? पंद्रह, यानी छः नींबुओं का दाम भी निकल गया कितना? पंद्रह रुपये। अब कह रहा है कि उसने क्या किया, कलर काउंटर को दो सौ रुपये का नोट दिया है, तो अब उसे कितना पैसा वापस मिलेगा? पहले अब हम क्या करेंगे, सारा जोड़ लेंगे कि हमने कितने कितने रुपए की सब्जी खरीदी। तो हमने बीस रुपए का क्या खरीदा, टमाटर आधा किलो। उसके बाद एक किलो आलू खरीदा बारह रुपये पचास पैसे का। उसके बाद हमने चालीस रुपए का गाजर लिया। उसके बाद हमने क्या लिया, मिर्च लिया। मिर्च लिया कितना, दो सौ पचास ग्राम। दो सौ पचास ग्राम का दाम हो गया पच्चीस रुपये। और उसके बाद हमने छः नींबू लिए, तो छः नींबू का दाम कितना हो गया, पंद्रह रुपये। ठीक है, ये हो गया। अब सबको जोड़ दीजिए तो ये कुल कितने हो गए हमारे पास, यानी कुल हो गए हमारे पास एक सौ बारह रुपया पाँच पचास पैसा। हमने कुल एक सौ बारह रुपया पचास पैसे की ख़रीदारी की सब्जियों की।
दो सौ रुपये दिए और हमने सरी सब्जी खरीदी थी एक सौ बारह रुपया पचास पैसे का, तो घटा दीजिए इसमें से हमारा आंसर फाइंड हो जाएगा। ये हो गया जीरो का जीरो, दस में से पाँच गया बच गया पाँच, ये हो गया नौ में से दो जाएगा कितना बचेगा सात, ये हो गया हमारा नौ में से एक गया तो कितना बच गया, नौ में से एक जाएगा तो बच जाएगा आठ और एक में से एक गया ख़त्म। यानी दुकानदार यानी कि जो काउंटर क्लर्क था वह हमें सतासी रुपया पचास पैसा रिटर्न करेगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड। अगला प्रश्न कह रहा है मैं दो अंकों की संख्या हूँ। मैं किसकी संख्या हूँ? दो अंकों की। उसके बाद कह रहा है दहाई के स्थान पर अंक और इकाई के स्थान पर अंक क्रमिक अभाज्य हैं, यानी जो अंक दहाई के स्थान पर है और जो अंक इकाई के स्थान पर है वह क्या है, अभाज्य संख्या है। उसके बाद अंकों का योग जो है तीन और चार का गुणज है। अब यहाँ देखिए हमारा ऑप्शन से ही आंसर फाइंड हो जाएगा। तो हम देखते हैं कि सारे ऑप्शंस में क्या है, इकाई और दहाई के जितने संख्या हैं सभी अभाज्य हैं। अब देखते हैं कि किसका जो है योग चार और पाँच का गुणज है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले है पाँच में जोड़ दीजिए सात, कितना हो जाएगा सात पाँच बारह, तीन से भी डिवाइड हो जाएगा चार से भी। दूसरे ऑप्शन में है तेईस, यानी तीन और दो को जोड़ेंगे पाँच, या ना तीन से डिवाइड है ना पाँच, चार से। उसके बाद है तीन प्लस पाँच, पाँच तीन कितना हो जाता है आठ, आठ सिर्फ चार से डिवाइड है तीन से नहीं, तो हमारा ये भी नहीं होगा। उसके बाद है एक प्लस तीन, एक प्लस तीन कितना हो गया चार, तो ये भी सिर्फ चार से डिवाइड है तीन से नहीं। तो ऑप्शन से ही क्या हो रहा है हमारे आंसर फाइंड हो गए। ऑप्शन नंबर टू नहीं हो सकता, ऑप्शन नंबर थ्री नहीं होगा और ऑप्शन नंबर फोर भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्योंकि ऑप्शन नंबर फर्स्ट में जो हमारे अभाज्य संख्या है उसका योग तीन से भी पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है और चार से भी डिवाइड हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है एक रेलवे स्टेशन पर कार पार्किंग की पार्किंग दर निम्न रूप से चित्रित की गई है। अब यहाँ ए में कह रहा है दो घंटे तक वह पचास रुपये लेता है, दो घंटे से ऊपर और पाँच घंटे तक वह पचहत्तर रुपये लेता है। पाँच घंटे के पश्चात यानी पाँच घंटे के बाद आठ घंटे तक प्रति अतिरिक्त जो है घंटा दस रुपये, जितना घंटा बढ़ता जाएगा उतना दस रुपया बढ़ता जाएगा। उसके बाद आठ घंटे से ऊपर और बारह घंटा तक यानी कि आठ घंटा और बारह घंटा के बीच में वह डेढ़ सौ रुपये लेगा। उसके बाद बारह घंटे से ऊपर और चौबीस घंटे तक में वह ढाई सौ रुपये लेगा। अब देखिए सवाल क्या है। सवाल हमारा है राजीव ने अपनी कार को सुबह सात बजे पार्क किया और उसे उसी दिन ही लेने वह साढ़े चार बजे शाम पर आया, तो उसे कितने रुपए भुगतान करने होंगे। अब देखिए सुबह सात बजे वह क्या करता है? कार पार्क में लगाता है। लेने कब आता है? तो साढ़े चार बजे। ठीक है, अब हम क्या लिखते हैं? साढ़े चार को चौबीस घंटे की घड़ी में क्या लिखते हैं? सोलह बज के तीस मिनट लिखते हैं। सोलह बज के तीस मिनट के बीच में सुबह सात बजे से कितना अंतर हो जाएगा ये निकाल लेंगे। तो ये हो गया हमारा तीस मिनट और सोलह में से नौ जाए, सात जाएगा तो नौ। कितने घंटे का अंतर आ गया? साढ़े नौ घंटे। तो उसकी जो गाड़ी है कार, वह पार्किंग में कितने घंटे रही? साढ़े नौ घंटे। तो अब हमें बताना है साढ़े नौ घंटे का कितना चार्ज उसको देना पड़ा। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी को ध्यान से देखिए, यहाँ कह रहा है कि आठ घंटे से ऊपर और बारह घंटे तक कितना रुपए देना पड़ रहा है? डेढ़ सौ रुपये। और हम गाड़ी कब तक खड़ी रहती है? तो साढ़े नौ बजे तक। ये आठ बजे से ऊपर है और बारह बजे तक के बीच में है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, डेढ़ सौ रुपये।
अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? अब हमें बताना है कि इसमें से ये चार कथन दिए हुए हैं हमारे सामने, हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही नहीं है, कौन सा कथन गलत है वो हमें बताना है। तो पहला कथन देखिए, पहला कह रहा है सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती हैं। तो पहला कथन सही है क्योंकि सभी अभाज्य संख्याएं जो हैं उसको हम विषम संख्या कहते हैं। दूसरा कथन देखिए, दूसरा कथन है अभाज्य संख्याएं अपरिमित रूप से अनेक हैं। हाँ, ये भी हो सकती हैं, बहुत सारी संख्याएं हैं जो अभाज्य संख्याएं हैं, तो हमारा दूसरा ऑप्शन भी सही है। तीसरा ऑप्शन है हमारा अभाज्य संख्याओं के केवल दो गुणनखंड होते हैं। जरूरी नहीं है कि अभाज्य संख्या के केवल दो गुणनखंड हो, इससे अधिक भी हो सकते हैं। जैसे नौ क्या है, नौ अभाज्य संख्या है, लेकिन इसका गुणनखंड क्या है, एक, तीन और नौ, यानी कितने गुणनखंड आ रहे हैं यहाँ पे, तीन आ रहे हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर तीन में जो भी कथन कहा जा रहा है वह कथन सही नहीं है। और हमें आंसर क्या फाइंड करना है कि जो कथन सही नहीं है वही हमारा आंसर होगा।
अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तृतीय स्थान पर होगी। हमें अब क्या करना है, आरोही क्रम में व्यवस्थित यानी असेंडिंग ऑर्डर में। मैंने आपको पहले भी बताया है असेंडिंग ऑर्डर में जब भी हम किसी भी संख्या को व्यवस्थित करते हैं तो सबसे छोटा संख्या पहले आता है। यहाँ एक उदाहरण देकर के मैं आपको बता रही हूँ कि अगर मैं यहाँ लेती हूँ एक सौ एक, अंठानवे, तीन, पाँच, तो अगर मैंने ये संख्याएं ले ली है एक सौ एक, अंठानवे, तीन और पाँच, इसको हमें आरोही क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले जो सबसे छोटी संख्या है यानी तीन, उसके बाद उससे बड़ी है पाँच, उसके बाद उससे बड़ी है अंठावन, उसके बाद एक सौ एक। तो यहाँ देखा कैसे सजी है ये आरोही क्रम में। सबसे पहले सबसे छोटी संख्या होगी, उसके बाद उससे बड़ी, उसके बाद उससे बड़ी और अंत में सबसे बड़ी। तो यहाँ हमें क्या करना है, आरोही क्रम में इन संख्याओं को सजाना है। तो कैसे सजाएंगे, बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वह डेसिमल को देख के कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखिए डेसिमल को हम क्या करेंगे, हटा देंगे। डेसिमल हटाते हैं तो यहाँ हम लिख सकते हैं सात सौ सात बट्टे में क्या हो जाएगा सौ। उसके बाद क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे, उसके बाद ये हो गया हमारा सात सौ सत्तर बट्टे में सौ। दूसरा हमारा, तीसरा हमारा है सतहत्तर सौ सात बट्टे में कितना आ जाएगा हज़ार। अब नीचे आप देख रहे होंगे कि कैसे जीरो बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा दशमलव के बाद जितने अंक होंगे एक पर उतना शून्य नीचे आ जाएगा, ये हमें ध्यान रखना है, तभी आप दशमलव का सवाल सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए चौथा हमारा है सात हजार सात और बट्टे में कितना हो जाएगा हजार। क्यों होगा, क्योंकि दशमलव के बाद तीन डिजिट है। उसके बाद है जीरो सात सात बट्टे में, यानी जीरो सतहत्तर बट्टे में कितना हो जाएगा सौ। ये हो गया। अब क्या करना है वो ध्यान दीजिए। अब हमें सभी का डिनोमिनेटर यानी ये जो डिनोमिनेटर है हमारा समान करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो सौ को हज़ार बनाने के लिए क्या करेंगे, सौ को हज़ार बनाने के लिए दस से गुना करेंगे, तो ऊपर नीचे दोनों दस से गुना हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा सात हज़ार सत्तर बट्टे में हज़ार। उसी तरीके से सभी को कर लेंगे। तो यहाँ भी ये क्या है सतहत्तर सौ बट्टे में सौ, तो दस दस से गुना कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा सात हज़ार सात सौ और ये हो जाएगा कितना हज़ार। दूसरा संख्या तो हमारा दिया ही है, ये सतहत्तर सौ सात बट्टे में हज़ार है ही, तो इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। तीसरा भी हमारा सात हज़ार सात है और बट्टे में हज़ार है। चौथा हमारा सतहत्तर बट्टे कितना है सौ है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं ये हो जाएगा सात सौ सत्तर बट्टे में कितना हज़ार। ये हो गया। अब हमें बताना है इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो यहाँ देखो सबसे छोटी संख्या कौन सी है, सात सौ सत्तर बट्टे में हज़ार, यानी पहले स्थान पे ये आएगा, यहाँ हमने वन लिख लिया।
दूसरे स्थान पे कौन सा संख्या आएगा वह देखना है। तो दूसरे स्थान पे यहाँ देखो सात हज़ार सत्तर है, ये सात हज़ार सात सौ, ये सात हज़ार सात सौ सात और ये कितना है सात हज़ार सात सौ। तो दूसरे नंबर पे हमारा आ जाएगा सात दशमलव जीरो जीरो सात। अब देखेंगे तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा। तो तीसरे नंबर पर देखो यहाँ सात हज़ार सत्तर है, यहाँ सात हज़ार सात सौ और यहाँ सात हज़ार सात सौ सात है। तो तीसरे नंबर पे हमारा सात हज़ार सत्तर वाला आ जाएगा, यानी पहला ये। उसके बाद चौथे नंबर पे कौन सा आएगा, तो चौथे नंबर पे हमारा ये आ जाएगा सात हज़ार सात सौ, यानी हमारा दूसरा आ जाएगा चौथे नंबर पे। और पांचवें नंबर पे कौन सा आएगा, तो पांचवें नंबर पे ये आ जाएगा। अब देखिए क्या पूछ रहा है, हमारा सवाल कह रहा है कि कौन सी संख्या जो है वो तृतीय स्थान पे होगी। तो तृतीय स्थान पे कौन सी संख्या है, सात दशमलव जीरो सात। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखा आप लोगों ने कितना आसान तरीका था इसको सॉल्व करने का। अगर आपको आरोही क्रम और अवरोही क्रम में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान जल्दी से जल्दी करें।
अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमारा है, एक पाँच अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक आठ, इकाई के स्थान का अंक दहाई के स्थान के अंक का एक चौथाई है, हजार के स्थान का अंक जीरो, सौवें स्थान का अंक इकाई के स्थान का दुगुना है और दस हजारवें स्थान का अंक जो है वह इकाई के स्थान का तिगुना है। तो संख्या क्या होगी? तो यहाँ हम लिख लेते हैं वंस, टेंस, हंड्रेड, ये हो गया हमारा थाउजेंड और ये हो गया हमारा कितना टेन थाउजेंड। अब देखते हैं क्या कह रहा है, एक पाँच अंक का संख्या है, पाँच अंक की है, दहाई के स्थान का अंक कितना है आठ, तो ये हो गया हमारा इकाई, ये दहाई, ये है आठ। उसके बाद कह रहा है इकाई के स्थान का अंक दहाई के स्थान के अंक का एक चौथाई है। अब आठ का कितना है एक चौथाई, तो आठ का एक चौथाई क्या हो जाएगा दो, तो इकाई में कौन सी संख्या है दो आ गया। उसके बाद कह रहा है हजार के स्थान का अंक जीरो है, ये हो गया हमारा हजार, हजार के स्थान का अंक जीरो है। सौवें स्थान का अंक इकाई के स्थान का दो गुना, तो इकाई है हमारा दो, दो का दो गुना कितना हो जाएगा दो दूनी चार। और कह रहा है कि दस हजारवें स्थान का अंक जो है वह इकाई के स्थान का तिगुना, तो इकाई हमारा दो है, दो का तिगुना कितना हो जाएगा दो तिहाई छः। तो संख्या क्या फाइंड हो रहा है हमारा, संख्या फाइंड हो रहा है साठ हजार चार सौ बेरासी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साठ हजार चार सौ बेरासी।
तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ।
इस Question paper से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको होती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर ज़रूर करें। आप सबका धन्यवाद।